सिक्स पॉइंट टू स्टार्ट करने जा रहे हैं। तो six point six point four start करने जा रहे हैं। तो सिक्स पॉइंट का फ़र्स्ट क्वेश्चन हमने कर लिया था। सिक्स पॉइंट फोर का सेकंड क्वेश्चन कह रहा है कि जैसे मतलब मान लो सिक्सटी फोर है तो कह रहा है सिक्सटी फोर किस नंबर को डिवाइड करके आया है? मतलब जैसे सिक्सटी फोर हमें पता है कि एट इंटू एट कितना होता है? सिक्सटी फोर तो एट में कितनी डिजिट है? सिंगल डिजिट है ना? तो ऐसा कह रहा है कि एट में जैसे एट इंटू एट तो एट का स्क्वायर किया ना हमने, ये तभी तो बना सिक्सटी फोर। तो ये कह रहा है जैसे एट है तो ये कितने डिजिट का नंबर है? ठीक है, तो एक डिजिट का नंबर है। ऐसे अगर हमारे पास जैसे कोई नंबर होता है, जैसे होता है two twenty five two twenty five ये कितने का स्क्वायर होता है? फिफ्टीन का स्क्वायर है। तो फिफ्टीन में कितनी डिजिट है? टू डिजिट है। तो हम कैसे पता करेंगे, कह रहा है कि जो नंबर जो स्क्वायर बना है हमारा वो कितने कौन से कितने डिजिट का था कि ये बना है। ठीक है, जैसे कह रहा है find the number of digit is the square root of each of the following number. कह रहा है अगर मैं इसका स्क्वायर रूट निकालूं सिक्सटी फोर का स्क्वायर रूट, यही बोलते हैं स्क्वायर रूट, तो क्या आएगा, वो कितने डिजिट का आएगा, कितने डिजिट का आएगा, ये बताना है। तो 64 का स्क्वायर करूँ तो मेरे को पता है 8 का होता है, तो कितनी डिजिट का है, सिंगल डिजिट का नंबर आया। तो हमें कैसे पता चलेगा without calculation, without any calculation, मतलब इसका हमने कुछ नहीं निकालना है, इसको फैक्टर्स या फिर डिवाइड वाली मेथड से नहीं करना है, डायरेक्ट बताना है कि किस किसका होगा। तो देखिए दो फॉर्मूले होते हैं, एक होता है अगर नंबर ऑड हो, ऑड हो तो क्या करते हैं, n plus one upon two कर देते हैं, और इवन हो तो एन अपॉन टू करते हैं। इवन क्या होता है, वो नंबर जो टू से डिविजल हो जाए वो नंबर इवन होते हैं। ऑड क्या होता है, जो नंबर टू से डिविजल नहीं हो वो हमारे ऑड होते हैं। तो अगर देखें देखें सिक्सटी फोर, जैसे पहला है हमारे पास सिक्सटी फोर, सिक्सटी फोर में कितनी डिजिट है, दो डिजिट है, इसका मतलब कौन सा नंबर हो गया, इवन हो गया, हो गया इवन। तो अगर मैं देखूं तो इसमें क्या हो जाएगा, टू अपॉन टू, नंबर क्या होगा, कितने नंबर हैं, कितने नंबर इसमें, वन टू, कितने नंबर हैं, टू, टू डिजिट्स हैं, सॉरी कितने डिजिट्स हैं इसमें, टू, टू डिजिट्स हैं, तो two upon two equal to one. तो इसका मतलब सिक्सटी फोर जो होगा वो सिंगल डिजिट का होगा। हमें पता है किसका होता है, एट का होता है, एट के हमारा सिंगल डिजिट है। ऐसे ही कह रहा है वन फोर्टी फोर किसका होगा, तो वन फोर्टी फोर कितने डिजिट है, वन टू थ्री, थ्री है, तो इसका मतलब क्या है, ये ऑड है। ठीक है, तो इसको ऑड वाले फॉर्मूले में रखना पड़ेगा। ऑड वाला फॉर्मूला क्या होता है, n plus one upon two. तो एन क्या होता है, कितने डिजिट है, one two three, three digits है, three plus one upon two equal to four upon two equal to two. इसका मतलब वन फोर्टी फोर का जो अंडररूट होगा वो कितना होगा, टू डिजिट का नंबर होगा। अगर आप चाहो तो निकाल सकते हैं। वन फोर्टी फोर किसका होता है, ट्वेल्व का स्क्वायर होता है, तो ट्वेल्व का स्क्वायर कितना होता है, वन ट्वेंटी, वन फोर्टी फोर होता है। और ट्वेल्व में कितनी डिजिट है, टू डिजिट है, यहाँ कितना आ रहा है, टू डिजिट आ रहा है। ठीक है, यही है हमारे पास। अब कह रहा है फोर फोर eight nine. Four four eight nine कितनी डिजिट का स्क्वायर हो सकता है? कितने हैं? One two three four. Four मतलब क्या हो गया? इवन नंबर। इवन के लिए क्या करते हैं? एन अपॉइंट टू करते हैं। Four upon two equal to two. इसका मतलब इसमें कितने डिजिट होंगे? टू डिजिट होंगे। ऐसे नेक्स्ट कर लेंगे one two three four five. Five आ रहा है उसका। तो नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा two seven two two five. उसमें कितने नंबर कितने डिजिट्स आ रही हैं? हमारे पास आ रही है टोटल फाइव डिजिट्स। फाइव मतलब ऑड, ऑड मतलब five plus one six, six upon two equal to three. इसका मतलब थ्री का स्क्वायर होगा। ऐसे लास्ट वाला हमारे पास कितने उसमें सिक्स डिजिट है, सिक्स है तो इवन का आ जाएगा, एन अपॉइंट टू करेंगे, six upon two equal to कितना आ जाएगा? थ्री। तो इसका मतलब किसका स्क्वायर रूट होगा? थ्री डिजिट के नंबर का स्क्वायर रूट होगा। ठीक है, तो यहाँ पे को हम लोग ऐसे करके सेकंड वाला क्वेश्चन बना लेंगे। समझ में आ गया होगा ऑड के लिए क्या होता है फॉर्मूला और इवन के लिए क्या होता है, याद रख लेंगे। इवन के लिए याद रखने का तरीका बता देता हूँ। इवन वो नंबर होते हैं जो टू से डिविजल होते हैं। अगर टू से डिविजल है तो उसमें प्लस वन करने की जरूरत है ही नहीं हमें, वो तो सिंपल टू से डिविजल हो जाएगा। लेकिन ऑड है, ऑड नंबर है तो वो टू से डिविजल नहीं होता, लेकिन जैसे इसमें प्लस वन कर दूंगा तो क्या वो टू से डिविजल हो जाएगा। ईजी है, तो ऐसे याद कर सकते हैं हम। इवन के लिए ज़रूरत नहीं होती है तो इसलिए प्लस वन नहीं होता है, ऑड के लिए ज़रूरत होती है तो हमें प्लस वन करना पड़ता है क्योंकि टू से डिविजल डिवाइड करना है। ठीक है, तो ऐसे अब क्वेश्चन नंबर थ्री देख लेते हैं जल्दी से। क्वेश्चन नंबर थ्री क्या कह रहा है हमसे कि फाइंड द स्क्वायर रूट कह रहा है बाय डिवाइड डिविजुअल मेथड ना, नहीं किसी कोई कोई भी मेथड नहीं, बस खाली बताओ कह रहा है। टू पॉइंट फाइव सिक्स का स्क्वायर रूट बताओ कह रहे हैं, square root of two five six कितना होगा, यही पूछ रहा है। तो टू पॉइंट फाइव सिक्स इसको हम लोग डिविजुअल वाले से बना देते हैं, सिंपल टी बना दिया, टू पॉइंट फाइव सिक्स लिख दिया, सेम वही पेयर वाली मेथड चलेगी, लेकिन क्या होगा, डेसिमल से पीछे वालों का एक पेयर बनेगा, डेसिमल से आगे वालों का एक पेयर बनेगा। ठीक है, अब जैसे मैं सिंगल टू है तो इसके आगे कुछ नहीं है तो इसके आगे क्या लगा सकता हूँ मैं, यहाँ पे को जीरो लगा सकता हूँ, तो इसका पेयर भी बन जाएगा। ये इसका पेयर क्या हो गया, फाइव सिक्स हो गया, इसका पेयर ये हो गया। ठीक है, ये पेयर अभी हमेशा पेयर में ही उतरते हैं, ये तो आपको पता ही है। अगर नंबर ये होता वन थ्री सिक्स पॉइंट फाइव, अब क्या करते, पेयर कैसे बनाते, तो अब पेयर ऐसा नहीं बना देंगे, हाँ ये दोनों एक साथ कर दिए, नहीं, क्यों ऐसा नहीं कर सकते हम लोग, क्यों नहीं कर सकते, क्योंकि डेसिमल है यहाँ पे, पॉइंट लगा हुआ है, तो ये पीछे वाले का अलग बनेगा, आगे वालों का अलग बनेगा। तो मैं इसको क्या लिख सकता हूँ, थ्री सिक्स पॉइंट फाइव जीरो लिख सकता हूँ, कोई चेंज नहीं, क्योंकि पॉइंट के बाद जीरो बढ़ा सकते हैं, नंबर के आगे जीरो लगा सकते हैं। तो अब बना सकते हैं हम लोग उसको पेयर, इसका ये बन गया, इसका ये बन गया, इसका ये बन गया। ठीक है, तो ये बताया आपको मैंने कि जब हमारे पास ऐसा कोई नंबर मिल जाए उसके पेयर कैसे बनाते हैं। तो क्या बनाते हैं, लास्ट में जीरो लगा दो, इसके बन जाएंगे, आगे जीरो लगा दो, इसमें भी सब पेयर में आ जाएंगे। ठीक है, तो सबसे पहले हमें पेयर बनाना सीखना चाहिए, तो हमने सीख लिया। तो अब हमने इसका पेयर बना चुके हैं हम लोग। इसका अगर हम लोग पेयर बनाए तो इसमें क्या करना है हमने, टू है, टू किससे डिविजिबल होगा, अगर मैं वन यहाँ लिखूँ तो वन यहाँ लिखना पड़ेगा, one into one one, two यहाँ लिखूँ तो टू यहाँ लिखना पड़ेगा, टू इंटू टू फोर, और वो ज़्यादा हो जा रहा है तो क्या लूँगा, वन लिखूंगा और यहाँ पे कितना लिख दूंगा, वन।
यहाँ वन लिखा, इन दोनों को माइनस किया कितना आएगा? वन आ जाएगा। इसको प्लस करूँगा यहाँ पे वो कितना आ जाएगा? वन आ जाएगा। लेकिन यहाँ क्या करेंगे? सेम जैसा डिवाइड में करते हैं। पॉइंट है तो पॉइंट कहाँ उठ के कहाँ जाएगा? यहाँ आ जाएगा और फाइव सिक्स एक साथ नीचे आएगा। ये हमको पता है कि हमेशा क्या होता है, पेयर में ही नंबर आते हैं। तो ये फाइव सिक्स आ जाएगा। वन फाइव सिक्स, सिक्स है लास्ट में, तो किससे करूँगा? या तो फोर से डिवाइड डिविजल होगा या ये सिक्स से ही होगा। तो चेक कर लेता हूँ। अगर मैं यहाँ फोर लिखूँ, यहाँ भी कितना लिखना पड़ेगा? फोर, फोर फोर जा, सिंपल है, फोर फोर जा sixteen, carry one, four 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 one जा फोर, फोर और वन फाइव। तो ये नहीं आ रहा है हमारा फोर करने पे। अब क्या करूँगा, सीधे सिक्स करूँगा, ठीक है। ये शॉर्टकट है, वरना आप चाहो तो वन लिखो, फिर टू लिखो, फिर थ्री लिखो, फोर लिखो, फाइव लिखो, सिक्स लिखो, फिर आ सकता है, ऐसी कोई दिक्कत नहीं है। लेकिन मुझे पता है सिक्स लाना है लास्ट में, सिक्स लाना है तो मेरे को पता है या तो फोर का स्क्वायर करो तब सिक्सटीन होता है, तभी सिक्स आ सकता है, या सिक्स का स्क्वायर करो तभी कितना आता है, थर्टी सिक्स आता है, और किसी के स्क्वायर में नहीं आता है सिक्स, नहीं आता। तो या मैंने एक बार फोर से चेक कर लिया, एक बार सिक्स से चेक कर लिया, सिक्स से चेक किया, सिक्स सिक्स जा थर्टी सिक्स, कैरी थ्री और सिक्स और कैरी थ्री, सिक्स वन जा सिक्स, सॉरी ये यहाँ पे कोई मिस्टेक हो रही है, वन और वन प्लस होंगे तो कितना आएगा, टू आएगा, ठीक है, तभी गलत हो रहा था। तो सिक्स सिक्स जा thirty six, carry three, six to जा ट्वेल्व, ट्वेल्व और थ्री फिफ्टीन, ठीक। फोर्टीन वाले में वैसे भी नहीं आ रहा था, फोर्टीन से करते तो भी नहीं आता, क्योंकि फोर फोर जा sixteen carry one, four to जा एट और नाइन, नाइन्टी सिक्स आ रहा था, तो ये जीरो आ गया। तो कितना हो गया इसका root one point six, square root of two point five six equal to one point six, ठीक है। ऐसे निकाला, सेम बाकी भी आपने ऐसे निकालने हैं। एक, एक और बंदा बता देता हूँ कैसे निकालेंगे, लास्ट वाला बता देता हूँ, ठीक है। तो हमने लास्ट वाले में देखा, हाँ, अब लास्ट पार्ट है इसका, जैसे मैं बाकी आप बनाएंगे तो लास्ट इसका thirty one point three six, thirty one point three six. सबसे पहले पेयर बनाएंगे, पेयर बनाने का करेंगे, लास्ट वाले को देखेंगे, डेसिमल से लास्ट वालों का अलग बनता है, डेसिमल से पहले वालों का अलग बनता है। तो ये बन गया, इसमें कोई ऐड करने की जरूरत नहीं पड़ी हमें, ठीक है। अब इसको पहले सबसे पहले टी बनाएंगे, यहाँ पे वो ये टी बन गया thirty one point three six, ठीक है। अब क्या करना है, हमने पेयर में ही बनते हैं, तो पहले टू टू जा और ऐसे वन वन जा वन, टू टू जा फोर, थ्री थ्री जा सिक्स, फोर फोर जा सिक्सटीन, फाइव फाइव जा ट्वेंटी फाइव, सिक्स सिक्स जा थर्टी सिक्स, ज़्यादा हो गया, सिक्स सिक्स जा थर्टी सिक्स, तो कितना है फाइव फाइव जा ट्वेंटी फाइव, तो ट्वेंटी फाइव आ गया, इसको माइनस करूंगा तो कितना आ जाएगा सिक्स। अब सिक्स आ गया। अब देखो यहाँ पे क्या था हमारे पास, डेसिमल है यहाँ पे को, है ना डेसिमल, तो डेसिमल कहाँ चले जाएगा, ऊपर चले जाएगा, और यहाँ कितना आ जाएगा थर्टी सिक्स आ जाएगा, ठीक है। यहाँ भी वही होता है, सेम प्लस होता है, जो ऊपर लिखते हैं उसी को यहाँ भी लिखते हैं, तो ये कितना बन जाएगा, टेन बन जाएगा। अब मुझे फिर से पता है, या तो ये फोर से फोर आएगा, फोर फोर या सिक्सटीन का सिक्स आएगा, या सिक्स सिक्स या थर्टी सिक्स का सिक्स आएगा, दो ही नंबर होते हैं। पहले फोर से चेक कर लो, फोर से चेक करूँ तो देखो यहाँ फोर से चेक कर रहा हूँ मैं खाली, फोर फोर जा सिक्सटीन का six carry one, four ten जा फोर्टी, फोर्टी और वन फोर्टी वन, तो ये तो हो नहीं सकता, ठीक। अब क्या हो सकता है, सिक्स हो सकता है, देख लेते हैं। सिक्स से देखा मैंने यहाँ पे को, तो सिक्स सिक्स जा थर्टी सिक्स का six carry three, six ten जा सिक्सटी और थ्री थर्टी थ्री, तो ये क्या हो जाएगा, ये क्या हो जाएगा, under root of thirty one point three six equal to five point six, ठीक है। तो thirty one point three six कितना होता है, फाइव पॉइंट सिक्स होता है, ठीक है। तो अब ऐसे ही हम लोग क्वेश्चन नंबर फोर्थ को देख लेते हैं एक बार जल्दी से। देखिए क्वेश्चन नंबर फोर्थ में कह रहा है कि इसमें क्या सब्ट्रैक्ट करूं, फोर जीरो टू में क्या सब्ट्रैक्ट करूं कि ये परफेक्ट स्क्वायर बन जाए। परफेक्ट स्क्वायर मैंने फिर से बताया था आपको, परफेक्ट स्क्वायर क्या होता है, सेम नंबर को दो बार मल्टीप्लाई करके जो नंबर आता है, ठीक है, सेम नंबर को, जैसे कि मैंने बोला फोर एक परफेक्ट स्क्वायर है, क्यों है ये, क्योंकि टू और टू को मल्टीप्लाई करके फोर आता है। मैंने कहा फाइव परफेक्ट स्क्वायर नहीं है, फाइव परफेक्ट स्क्वायर नहीं है, जबकि फाइव फाइव इंटू वन करके आता है, लेकिन सेम नंबर को मल्टीप्लाई करके नहीं आता। तो जो सेम नंबर को मल्टीप्लाई करके आता है वो होता है हमारा परफेक्ट स्क्वायर। समझ में आ गया होगा। तो ये कह रहा है कि फोर जीरो टू में क्या सब्ट्रैक्ट करूं कि ये परफेक्ट स्क्वायर बन जाए। तो सबसे पहले हम लोग ट्राई करते हैं इसका ये किसका अंडर रूट के लगभग आ रहा है, तभी हम लोग बता पाएंगे कि किससे सब्ट्रैक्ट हो सकता है, ठीक है। तो अब देखो, जैसे मैंने ये किया, टी बनाया फोर जीरो टू, फिर से पेयर की बात करेंगे, पेयर बनाएंगे, यहाँ लास्ट से बनाते पेयर, ठीक है, हमेशा यहाँ से बनाया, इसके आगे जीरो लगा दिया, इसका भी पेयर बन गया। तो ये क्या लिख सकता हूँ, zero point zero four zero two लिख सकता हूँ इसको, कोई दिक्कत नहीं है, ठीक है। पहले वन वन जा वन आएगा, टू टू जा फोर आएगा, तो टू से चले जाएगा पहले तो, टू टू जा फोर हो गया, ठीक है, ये हो गया। यहाँ भी टू लिखूंगा तो प्लस करूंगा कितना आ जाएगा, फोर आ जाएगा। यहाँ कितना उतरेगा, ये तो माइनस हो गया, माइनस हो गया, कितना आएगा, जीरो और टू आएगा। अब जीरो और टू आ गया, अब ये डिवाइड हो सकता है क्या, नहीं हो सकता। देखो कैसे, वन टाइम करूं, आ, जीरो और टू आ गया, जीरो और टू अगर डिवाइड नहीं होता है तो मैं क्या समझ लूंगा कि यहाँ कितना आ जाएगा, जीरो आएगा। क्यों आया भाई जीरो, बताता हूँ पहले एक बार। देखो देखो अब मैं यहाँ पर अगर वन लिखूँ तो यहाँ कितना आएगा, वन आएगा, तो यहाँ कितना बन जाएगा, फोर्टी वन बन जाएगा, ये तो ज़्यादा हो गया। वन लिख दिया, टू लिखूंगा तो और ज़्यादा आएगा, तो क्या लिख सकता हूँ मैं आपको, जीरो लिख सकता हूँ। मैं अगर यहाँ आपको जीरो लिखूँ तो यहाँ भी कितना आएगा, जीरो आएगा, ठीक है। लेकिन जीरो लिखते ही ये कितना बन जाएगा, जीरो जीरो बन जाएगा, फिर माइनस करूंगा तो कितना आएगा, जीरो टू बच जाएगा। कितना बच जा रहा है, जीरो टू बच जा रहा है, बच जा रहा है ना यहाँ पे को, समझ में आया, यहाँ पे जीरो टू बच जा रहा है। तो ये कह रहा है कि अब देखो इसमें क्या सब्ट्रैक्ट करूं, किसमें, फोर जीरो टू में क्या सब्ट्रैक्ट करूं कि परफेक्ट स्क्वायर बन जाए। अगर ये जीरो टू नहीं होता तो ये परफेक्ट स्क्वायर होता ना। अगर ये ज़ीरो टू नहीं होता तो ये परफेक्ट स्क्वायर होता ना। होता। ट्वेंटी से डिविज ये ट्वेंटी से डिविज ट्वेंटी का स्क्वायर हो, हो रहा होता अगर ये ज़ीरो टू नहीं होता। तो हम डायरेक्ट कह सकते हैं कि क्या फोर ज़ीरो टू में से अगर मैं माइनस करूँ ज़ीरो टू तो कितना बन जाएगा? फोर हंड्रेड बन जाएगा। और फोर हंड्रेड किसका स्क्वायर होगा? ट्वेंटी का स्क्वायर होता है। होता है? तो इससे क्या सब्ट्रैक्ट किया मैंने? ज़ीरो टू किया। ठीक है? तो वही बात होगी जैसे हमारे पास था कि सिक्स से मैंने किसी सिक्स से मेरे को कितने, किसको डिविजल करना था? ट्वेंटी वन को डिविजल करना है। मैंने कहा कि क्या सब्ट्रैक्ट कर दूँ कि ये सिक्स से डिविजल हो जाए, ठीक? तो सिक्स से मेरे को डिविजल करना है तो मैंने सिक्स थ्री जा एटीन छोटा हो गया, सिक्स फोर जा अच्छा अच्छा सॉरी सिक्स थ्री जा एटीन किया तो ये कितना आ जाएगा? थ्री आ जाएगा। तो अगर मैं ट्वेंटी वन में से थ्री माइनस कर दूँ तो सिक्स से डिविजल हो जाता ना। सेम यहीं पे को वही कॉन्सेप्ट है कि फोर ज़ीरो टू है, ये पूरी बार डिविजल हो जाता, अगर यहाँ वो ज़ीरो टू नहीं होता तो हम ज़ीरो टू माइनस कर देंगे, ठीक? तो हर एक क्वेश्चन ऐसे बनाना है, सारे कैसे क्वेश्चन। अब सेकंड वाला देख लो, सेकंड वाले में क्या करना है, जैसे कि मेरे पास सेकंड वाला है one nine eight nine, one nine eight nine को क्या करना है, क्या माइनस करूँ इसमें कि ये परफेक्ट स्क्वायर बन जाए। तो पहले लिख लेते हैं one nine eight, one nine eight nine, pair बना लो, यहाँ से बन गए पेयर, बन गए पेयर। अब देखो तो इसको मैं अगर डिवाइड करूँ तो पहले टू से करूँगा, टू टू जा फोर, थ्री थ्री जा नाइन, फोर फोर जा सिक्सटीन। अभी तो सबको समझ में आ गया होगा, फोर जा सिक्सटीन फाइव से ज़्यादा हो जाता, हो जाता। फोर या लिखूंगा, प्लस करूँगा, यहाँ कितना लिख दूंगा, एट लिख दूंगा, इसको माइनस करूँगा तो थ्री लिख दूंगा, एटी नाइन लिख दूंगा। यहाँ तक समझ में आ गया। नाइन, लगभग लगभग नाइन। अब यहाँ पे तो ये परफेक्ट स्क्वायर नहीं होना चाहिए, नहीं हो रहा है ना, तो मैं क्या करूँगा, पहले वन रखूँगा, वन रखूँगा तो एटी वन आएगा, टू रखूँगा तो कितना आएगा, वन सिक्सटी में कुछ आएगा, क्योंकि मेरे को पता है अगर मैं यहाँ टू रख दिया, टू इंटू एट करूँगा सिक्सटीन में कुछ आ रहा है, भले यहाँ टू भी लिखूंगा, टू टू जा फोर आएगा, टू इंटू एट सिक्सटीन आएगा, तो ये वन सिक्स कुछ आएगा, वन सिक्स फोर आ रहा है, ये तो मैंने अपने माइंड में कर लिया। अब मैं थ्री रखूँगा, थ्री रखूँगा तो यहाँ भी थ्री रखना पड़ेगा, थ्री थ्री जा नाइन, थ्री एट जा ट्वेंटी फोर ना, तो थ्री से भी नहीं, फिर देखते हैं फोर से देखते हैं, फोर जैसे रखा मेरे को पता लग गया फोर एट जा थर्टी टू हो रहा है, ठीक है, फोर फोर जा सिक्सटीन का सिक्स कैरी वन, फोर फोर जा फोर एट जा थर्टी टू, थर्टी टू और वन थर्टी फाइव आ रहा है। फाइव से देख लेता हूँ, लगभग आ रहा है क्या, फाइव से देखा मैंने यहाँ पे को, फाइव फाइव जा ट्वेंटी फाइव का फाइव कैरी टू, फाइव एट जा फोर्टी और टू फोर्टी टू, ये तो ज़्यादा हो जा रहा है, तो कम वाले से देखेंगे, किससे देखेंगे, फोर से देखेंगे, ठीक है, तो यहाँ भी फोर लिखना पड़ेगा, फोर लिखा मैंने, फोर फोर जा sixteen carry one, four eight जा थर्टी टू और थर्टी थ्री, ठीक है, इसको माइनस किया मैंने, ये थ्री ये फाइव, अगर मैं इसमें से फिफ्टी थ्री माइनस कर देता तो किसका स्क्वायर बन जाता है, ये फोर्टी फोर का स्क्वायर होता, होता ना, बस वही है यहाँ पे को वन नाइन एट नाइन में से सब्ट्रैक्ट करना है किसको, फिफ्टी थ्री को, तो ये बन जाएगा कितना, Six three nine one one nine six three, one nine three six, ठीक है। वन नाइन थ्री सिक्स किसका स्क्वायर होता है, फोर्टी फोर का square one nine three six होता है, हमें पता कर सकते हैं। तो ऐसे हमारा क्वेश्चन नंबर फोर्थ बन जाएगा। अब देखिए जैसे मैं फिफ्थ का अगर एक एग्जांपल लूँ, जैसे मैंने ले लिया मान लो एट वन टू फाइव, ठीक है, एट वन टू फाइव ले लिया। तो सबसे पहले हम इसके पेयर बनाना शुरू करेंगे। तो पेयर बनाऊँ तो देखो ये पेयर बन गए, एग्जैक्ट पेयर बने हैं, ठीक है, कोई दिक्कत नहीं है इसमें। अगर कुछ और होता तो हम उसके पेयर अच्छे से बनाते, ठीक। तो यहाँ तो पेयर बने पड़े हैं, तो ये कर देंगे हम इसको, करते तो आगे पीछे जीरो लगाते हैं, कोई दिक्कत नहीं है, पेयर बने हुए हैं। अब देखो <clears throat> तो टू टू जा फोर, वन वन जा वन, टू टू जा फोर, थ्री थ्री जा सिक्स, ऐसे कर सकते आता है आपको। फोर फोर जा सिक्सटीन, क्योंकि फाइव फाइव जा ट्वेंटी फाइव ज़्यादा हो जाता है। माइनस कर देंगे तो कितना आएगा, टू ट्वेंटी फाइव आ जाएगा। यहाँ प्लस फोर कर देंगे तो कितना हो जाएगा, एट हो जाएगा, एट हो जाएगा। अब क्या लाना है हमें, टू ट्वेंटी फाइव लाना है, इसके अकॉर्डिंग देखूंगा मैं। वन करूँ तो एटी वन बनेगा, टू करूँ तो वन सिक्सटी, वन सिक्सटी में कुछ आएगा, वन सिक्स कुछ आएगा, और थ्री कर दूँ तो क्या होगा, देखो थ्री थ्री जा नाइन, एट थ्री जा ट्वेंटी फोर, ज़्यादा हो जा रहा है, ठीक है। तो एक कम करना पड़ेगा, मैंने टू टाइम किया, टू टाइम किया तो यहाँ भी टू, टू टाइम करूँगा, टू टू जा फोर, टू एट जा सिक्सटीन, ये आ गया। माइनस कर कुछ रिमाइंडर बच गया, ठीक है। तो इसमें कितना बच गया रिमाइंडर, देखें यहाँ पे को वन और इसको ट्वेल्व को ये क्या सिक्स, सिक्सटी वन बच गया, ठीक। इसका मतलब क्या समझ में आया मेरे को कि अगर मैं सिक्सटी वन माइनस कर देता तो ये फोर्टी टू का स्क्वायर होता, होता। अगर मैं सिक्सटी वन माइनस कर देता इसमें तो किसका स्क्वायर होता है, फोर्टी टू का स्क्वायर होता। फोर्टी टू का स्क्वायर मेरे को पता चल गया कितना होता है, कितना होता है, इसको माइनस करके देख सकते हैं हम लोग। फोर्टी टू का स्क्वायर होता है, इसको माइनस कर दिया मेरे को फोर, सिक्स में इसके six seven one, one sixty four होता है फोर्टी टू का स्क्वायर। लेकिन फोर्टी थ्री का स्क्वायर कितना होता होगा फिर, फोर्टी थ्री का स्क्वायर होता है three forty T forty three into forty three, तो क्या थ्री थ्री जा नाइन, थ्री फोर जा ट्वेल्व, फोर थ्री जा ट्वेल्व, कैरी वन, फोर फोर जा सिक्सटीन और एक सेवनटीन, नाइन फोर एट वन, कितना होता है वन एट फोर नाइन होता है। कितना होता है वन एट फोर नाइन। इसका मतलब वन एट ट्वेंटी फाइव में कितना जोड़ूंगी कितना आ जाए, वन एट फोर नाइन आ जाए। माइनस करते तो हम सिक्सटी वन माइनस करते तो ये डायरेक्ट बन जाता फोर्टी टू का स्क्वायर बन जाता। लेकिन अब हमें पूछा कितना ऐड करें, तो इसमें कितना ऐड करेंगे, जितना ये बन जाए उतना ही ऐड करेंगे। तो देख लेंगे वन एट फोर नाइन माइनस कर देंगे वन एट टू फाइव, तो माइनस किया तो फोर का फोर, टू का टू, तो कितना ऐड करना पड़ेगा ट्वेंटी फोर। अगर मैं इसमें ऐड कर दूं तो किसका स्क्वायर बन जाएगा, फोर्टी थ्री का स्क्वायर बन जाएगा। बस ऐसे ही करना है। तो हमने क्या करना है, इसको ए, बस हो गया। ऐसे लिख सकते हैं eight twenty five plus twenty four equal to eight forty nine और एट फोर्टी नाइन किसका स्क्वायर होता है? फोर्टी थ्री का स्क्वायर होता है। फोर्टी थ्री का स्क्वायर नहीं तो ये परफेक्ट स्क्वायर बन गया। तो क्या ऐड करने पूछा था हमसे, ठीक? तो ऐसे आप कोई भी क्वेश्चन बना सकते हैं। जैसे इसका पहला क्वेश्चन देख लेते हैं, चलो एक बार। फ़र्स्ट वाला बना के दे देता हूँ आपको जल्दी से। तो अगर इसका हम फ़र्स्ट अब देखिए इसका अगर मैं फ़र्स्ट वाला पार्ट देखूँ तो कितना है? फाइव ट्वेंटी फाइव है। फाइव ट्वेंटी फाइव का अगर मैं पहले पेयर पेयर बनाने पड़ेंगे, पेयर बनाने के लिए एक पेयर तो ये बन गया, इसके नहीं बन रहे तो इसका आगे ज़ीरो लगा दो, ये भी बन जाएगा। टी का शेप बना लो। टी का शेप बना लिया, ज़ीरो फाइव टू फाइव लिख दिए। सबको पता है, टू टू जा फोर होता है, टू थ्री जा थ्री थ्री जा नाइन हो जाओ, ज़्यादा हो जा रहा है। माइनस किया वन ट्वेंटी फाइव आ गया। यहाँ भी टू को प्लस किया, कितना गया, फोर आ गया। अब कितना आ रहा है आपको? वन ट्वेंटी फाइव लाना है। तो अगर मैं आपको वन लिखूँ तो यहाँ फोर्टी वन आएगा, टू लिखो तो एटी फोर आएगा, थ्री लिखो तो कुछ ज़्यादा आ जाएगा। तो मैं आपको टू लिख दूंगा। टू लिख दिया तो कितना आ जाएगा, तो टू के लिए फोर और एट, एटी फोर आ जाएगा, माइनस कर दूंगा। मैंने आपको माइनस कर दिया तो ये देख लो, यहाँ आपको वन आ गया, यहाँ आपको फोर आ गया, फोर्टी वन आ गया। ठीक है, इससे कोई ज़्यादा मतलब नहीं है। मेरे को पता है कि अगर एट फोर्टी वन में इसमें माइनस कर देता है, ये कितने का स्क्वायर बनता है, ट्वेंटी टू का स्क्वायर बन जाता। तो ट्वेंटी टू का स्क्वायर कितना होता है ये हम लोग चेक कर सकते हैं, फोर्टी वन माइनस करके। तो कितना था, फोर, ट्वेल्व में एट और फोर, फोर एटी फोर कितना, किसका स्क्वायर होता है, ट्वेंटी टू का स्क्वायर होता है, फोर एटी फोर। ठीक है, ट्वेंटी टू। लेकिन ये कह रहा है कि इसमें क्या ऐड करूं मैं, किसमें, फाइव ट्वेंटी फाइव में क्या ऐड करूं कि ये परफेक्ट स्क्वायर बन जाए। तो मुझे पता है कि ट्वेंटी थ्री का स्क्वायर कितना होता है, देख लूंगा जल्दी से। ट्वेंटी थ्री का स्क्वायर निकाल लूंगा, twenty three into twenty three, three three जा नाइन, थ्री टू जा सिक्स, थ्री टू जा सिक्स, थ्री टू थ्री फोर जा टू, टू जा फोर मतलब, ठीक। तो नाइन ट्वेल्व कितना था, फाइव ट्वेंटी नाइन होता है। कितना होता है, फाइव ट्वेंटी नाइन होता है। ठीक है, फाइव ट्वेंटी नाइन, इसका मतलब मैं इसमें क्या ऐड करूँ कि फाइव ट्वेंटी नाइन बन जाए, दोनों को आपस में माइनस कर लो, five twenty nine minus four eighty four, ये फाइव बन गया, ये फोर बन गया, कितना ऐड कर दो, फोर्टी फाइव। इसका मतलब फाइव ट्वेंटी फाइव में कितना ऐड करना है, फोर्टी फाइव ऐड करना है, कितना बन जाएगा, फाइव ट्वेंटी नाइन बन जाएगा। और वो किसका स्क्वायर होता है, ट्वेंटी थ्री का स्क्वायर होता है। ठीक है, तो ये हमें यहाँ से डायरेक्ट ये दिख गया। तो ऐसे क्वेश्चन में फिफ्थ बन जाएगा। कह रहा क्या ऐड करें, तो क्या करेंगे, ऐड करेंगे देख लेंगे ट्वेंटी टू का स्क्वायर बन रहा था, ट्वेंटी टू का अगर इसमें माइनस करें तो ट्वेंटी टू का बन जाता, तो ट्वेंटी टू से आगे क्या होता है ट्वेंटी थ्री, तो देख लेंगे उन, उनके बीच कितने का डिफरेंस है, वही ऐड करेंगे। और कितना माइनस करें पूछेगा तो इसको डायरेक्ट माइनस कर देंगे, बन जाएगा यहाँ पे क्वेश्चन। क्वेश्चन नंबर सिक्स देखिए, क्वेश्चन नंबर सिक्स भी सेम क्वेश्चन है। चलो इसको नेक्स्ट वाली वीडियो से बनाएंगे, सिक्स सेवन एट्थ को और नाइन्थ को। ठीक है, thank you for watching.